बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel Study Room. Chapter 4 exercise 4b question number 1 मैं करा रही हूँ और जो बुक मैं फॉलो करती हूँ वो है Oxford seventh edition new syllabus mathematics book 1 है। अच्छा, इस वक्त हम चैप्टर 4 का ये जो exercise 4b question number 1 कर रहे हैं, इसका जो पार्ट ए है, इसमें करना क्या है, क्वेश्चन नंबर 1 में इन्होंने कहा है कि expand each of the following expressions. कुछ एक्सप्रेशंस दी हुई हैं और उनको एक्सपेंड करना है। किस तरह करना है, इधर हमें हम हम यूज़ करेंगे distributive law. अब कैसे करना है ये मैं अपनी लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, distributive law क्या होता है और किस तरह इसको अप्लाई करते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, इसका पार्ट ए देख लेते हैं। माइनस ये जो है इधर माइनस, ये 1 तो शो नहीं करा, ये जो है ये पहले इस वाली टर्म से मल्टीप्लाई होगा और फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा। करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। ये एक ग्रुप है दो नंबर्स का, ये आपस में ऐड हो रहा है और ये जो थर्ड नंबर है बाहर माइनस वन, इससे ये बारी बारी मल्टीप्लाई होगा। सबसे पहले ये माइनस एक्स से और फिर यही माइनस वन ये फाइव से हो जाएगा। Minus plus minus into x, minus plus minus और फाइव आ जाएगा। ये इसका आंसर हो गया। इसी तरह हम इसका पार्ट बी करते हैं। पार्ट बी में भी बिल्कुल उसी तरह कह रहे हैं, ये है माइनस साइन और ये है दो नंबर्स हैं, एक माइनस एक्स है और एक प्लस फोर है, ये आपस में ऐड हो रहे हैं। तो ये पहले माइनस वन जो है ये पहले इससे होगा और फिर इससे होगा। माइनस फोर माइनस प्लस माइनस और ये वन फोर ज़ा फोर, माइनस माइनस प्लस और वन एक्स ज़ा एक्स, ये इसका आंसर हो गया। इसके सी पार्ट में क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं एक नंबर टू है जो किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, दो नंबर्स का ग्रुप है, थ्री वाई प्लस सेवन जो आपस में ऐड हो रहे हैं। किस तरह आप करेंगे, ये टू पहले थ्री वाई से मल्टीप्लाई होगा और फिर ये टू सेवन से, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू इंटू थ्री वाई सिक्स वाई प्लस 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 टू सेवन ज़ा फोर्टीन, और ये इसका आंसर है। इसका डी पार्ट भी इसी तरह होगा, ये एट है, ये टू वाई से पहले मल्टीप्लाई होगा और फिर माइनस फाइव से, एट इंटू टू वाई माइनस फाइव, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन वाई माइनस एट फाइव ज़ा फोर्टी, और यही इसका आंसर है। प्लस माइनस माइनस एट फाइव ज़ा फोर्टी। अब इसका हम ई पार्ट कर रहे हैं, ई पार्ट भी बिल्कुल इसी तरह होगा, ये एट इंटू थ्री वाई, Three a minus four b, पहले तो मैंने क्वेश्चन लिख दिया और <clears throat> एट जो है थ्री ए से मल्टीप्लाई होगा तो eight into three a twenty four a plus minus minus eight four ज़ा थर्टी टू बी और यही इसका आंसर है। अब करते हैं इसका पार्ट एफ। पार्ट एफ में क्या कह रहे हैं, ये ये माइनस थ्री है और ये सी प्लस सिक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है। Minus plus minus three into c three c, minus plus minus three into six eighteen और यही इसका आंसर है। अब इसका जी पार्ट हम करेंगे। जी पार्ट में क्या है, माइनस फोर जो है ये डी माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, minus four into d minus six और minus plus minus four into d four d minus minus plus ये आ जाएगा four into six twenty four और ये इसका आंसर है। एच पार्ट में ये हमसे क्या कह रहे हैं, ये टू ए है, ये किससे, इस ग्रुप से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये दो नंबर्स का ग्रुप है एक्स और माइनस वाई, तो two a into x minus y, two a into x two a x plus minus minus two a into y two a y और ये मेरा आंसर आ गया। मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। Thank you.